हेलो एवरीवन, हम सिक्स क्लास की जो एनसीईआरटी है उसमें हम साइंस डिस्कस कर रहे हैं और इसका जो फर्स्ट चैप्टर है कि food where it come from, मतलब हमारा जो भोजन है वो कहाँ से आता है, उसकी उत्पत्ति कहाँ से होती है, जो भी ह्यूमन बींग्स हैं जो भी भोजन खाते हैं वो कहाँ से आता है। ठीक है, तो देखो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले जो ह्यूमंस हैं, हम जनरल वे में बात करते हैं। मान लो कोई ह्यूमन है, वो खाने में रोटी खाता है, रोटी खाता है, ठीक है, उसके साथ में वेजिटेबल्स खाता है, दही खाता है, नॉर्मल ह्यूमंस की हम बात कर रहे हैं, कर्ड खाता है या एग खाता है। अब इसमें हम डिस्कस करेंगे कि जो रोटी है वो किससे बनी है। सबको पता है रोटी फ्लोर से, और फ्लोर में आटे में हम डालते हैं सॉल्ट, नमक, उससे बनती है रोटी। वेजिटेबल्स, वेजिटेबल्स बनाने के लिए कोई भी वेजिटेबल चाहिए, उसके साथ में हमें ऑयल चाहिए, स्पाइसेस चाहिए मतलब मसाले चाहिए और सॉल्ट चाहिए। एग जो है वो हमें कहाँ से मिलता है? वो हमें हैन से मिलता है। कर्ड जो है वो हम कैटल से जो, कैटल से जो हमें दूध मिलता है मतलब मिल्क मिलता है, उससे हम दही बनाते हैं। तो एक तरीके से अगर हम बात करें कि हमारा जो भोजन है उसका जो सोर्स है, फ्लोर, आटा कहाँ से मिला? आटा कहाँ से बनता है? वीट से बनता है आटा, या फिर बाजरे से बनता है। तो आटा कहाँ से आया? प्लांट से आया। कहाँ से आया? प्लांट से आया आटा। और जो दही जो हम खा रहे हैं, प्लांट से आया आटा, जो दही हम खा रहे हैं वो कहाँ से आया? जानवर से आया। तो हमारे जो भोजन के जो स्रोत है, भोजन जो हमें प्राप्त होता है वो या तो हमें प्लांट से प्राप्त होता है या फिर एनिमल से प्राप्त होता है। ये बात क्लियर हो गई? मतलब हमारे जो फूड के सोर्स हैं प्लांट्स या एनिमल्स, इनमें से एक होंगे। अब अगर हम बात करें कि एनिमल्स जो हैं वो अपना जो फूड है वो कहाँ से कलेक्ट करते हैं, तो देखो एनिमल्स के तीन टाइप होते हैं। या तो एनिमल्स, ऐसे एनिमल्स जो प्लांट्स खाते हैं, या फिर ऐसे एनिमल्स जो एनिमल्स को ही खाते हैं, या फिर ऐसे एनिमल्स जो एनिमल्स और प्लांट्स दोनों को खाते हैं। तो ये प्लांट्स का हो गया, सॉरी एनिमल्स का फूड का सोर्स हो गया। अब बात आती है कि जैसे बी मतलब मधुमक्खी, वो अपना फूड कहाँ से बनाती है? तो जो मधुमक्खी जो होती है वो फ्लावर से, पेड़ों के जो फ्लावर होते हैं उनमें होता है नेक्टर मतलब मकरंद, स्वीट जूस, उनको कलेक्ट करती है और उससे अपना फूड बनाती है। अब वो नेक्टर को कलेक्ट क्यों करती है, ये इस चैप्टर में बताया गया है कि नेक्टर को कलेक्ट क्यों करती है, क्योंकि फ्लावर्स जो होते हैं वो ट्वेल्व मंथ्स के लिए सर्वाइव नहीं कर पाते हैं। किसी भी पेड़ पे कोई फ्लावर आता है तो वो कुछ समय के लिए सर्वाइव करता है, उसके बाद में उस फ्लावर की डेथ हो जाती है, मतलब वो ख़त्म हो जाता है। इसलिए बी क्या करती है कि इनका जो स्वीट जूस है उन फ्लावर्स का, उनको कलेक्ट करेंगी और उनसे अपना भोजन बनाएगी और उससे बनता है हनी। क्या बनता है? हनी बनता है।
इस तरीके से ये हमने डिस्कस किया। इस चैप्टर में सार जो है, मतलब कंक्लूजन में अगर हम बात करें तो यही बता रखा है कि ह्यूमंस अपने जो फूड है वो कैसे कलेक्ट करते हैं, एनिमल्स अपना फूड्स कहाँ से कलेक्ट करते हैं। तो देखो इस चैप्टर में सबसे पहले फूड वैरायटी बताई गई है कि अलग-अलग जगह के लोग अलग-अलग फूड खाते हैं। मतलब साउथ के जो लोग हैं वो इडली सांभर खाएंगे, जो सेंट्रल के जो लोग हैं, इंडिया की बात हो रही है, इंडिया के कॉन्टेक्स्ट में बात हो रही है, सेंट्रल के जो लोग हैं वो गेहूं और चावल ये खाएंगे। और बिल्कुल नॉर्थ में अगर हम बात करें तो वो लोग भी जैसे मतलब एक तो प्लांट्स के ऊपर ज़्यादा वो करते हैं, उसके अलावा वो लोग क्योंकि ठंड ज़्यादा गिरती है इसलिए वो मीट पे ज़्यादा बिलीव, उन पर ज़्यादा निर्भर करते हैं, डिपेंड करते हैं। ये फूड वैरायटी के बारे में बताया गया है। आगे इस चैप्टर में, आगे इस चैप्टर में बताया गया है कि फूड मटेरियल्स एंड सोर्सेज। आगे बताया गया है कि जैसे जो हमने रोटी बनाई उस रोटी को बनाने में कौन-कौन से फूड मटेरियल्स यूज हुए हैं और वो कहाँ से प्राप्त हुए हैं। तो रोटी के लिए हम डिस्कस कर चुके हैं। एक एग्जाम्पल के थ्रू मैं बात कर रही हूँ। जैसे यहाँ पे इडली का फूड आइटम दे रखा है कि इडली, साउथ में इडली खाते हैं और इडली किससे बनती है? राइस से बनती है, उड़द दाल, सॉल्ट और वाटर। अब ये जो सोर्स है, ये इंग्रेडिएंट्स हैं, जो तत्व हैं इडली बनाने में, वो प्लांट से मिले हैं। नीचे है चिकन करी। चिकन करी को बनाने में चिकन चाहिए, स्पाइसेस चाहिए, ऑयल या घी चाहिए और वाटर चाहिए। तो जो चिकन है वो हमें एनिमल से मिलता है, ऑयल और घी है वो प्लांट या एनिमल से हमें मिलता है। तो ये हमारे फूड के जो सोर्सेज हैं वो मटेरियल्स कहाँ हैं, ये इस चैप्टर में बता रखा है। आगे इस चैप्टर में बता रखा है कि plant parts and animal products as food. Plant का कौन-कौन सा भाग हम खा सकते हैं और एनिमल प्रोडक्ट्स कौन-कौन से हैं जिनको हम फूड के रूप में यूज कर सकते हैं। देखो यहाँ पे एक प्लांट का हमें, देखो यहाँ पर एक फिगर दे रखा है प्लांट का। देखो प्लांट में फ्लावर्स होते हैं, बड होते हैं, स्टेम होते हैं, लीफ होती है और रूट्स होते हैं, ठीक है। अब इनमें से कोई तो प्लांट ऐसा होता है जिसके हम फ्लावर्स खा सकते हैं, कुछ प्लांट ऐसे हो सकते हैं जिनके हम लीफ खा सकते हैं, कुछ प्लांट ऐसी होती हैं जिनके हम रूट खा सकते हैं। तो अलग-अलग प्लांट्स के अलग-अलग पार्ट एडिबल होते हैं, ये यहाँ पर बताया गया है। नेक्स्ट आगे इस चैप्टर में ये बताया गया है कि जो बी के बारे में हम डिस्कस कर चुके हैं कि जो बी है, जो मतलब हनी बी है, वो अपना जो फूड है वो कहाँ से गैदरिंग करती है, वो नेक्टर से गैदरिंग करती है। अब वो क्यों नेक्टर से, जो फ्लावर्स से जो नेक्टर होता है फ्लावर्स का, उनको क्यों गैदर करती है? क्योंकि जो हमारी जो पूरा साल होता है उसके कुछ समय के लिए ही ये अवेलेबल होता है और बी को तो पूरी साल अपना भोजन बनाना है, इसलिए वो इस चीज़ को स्टोर कर लेती है और बाद में इसी से हनी बनता है जिसको हम अपने यूज़ के लिए भी इकट्ठा करते हैं।
आगे इस चैप्टर में बताया गया है कि व्हाट डू एनिमल ईट, जो हमारे जानवर है वो क्या खाते हैं, ये डिस्कस किया गया है। तो देखो, कुछ जो जानवर होते हैं, कुछ जो जानवर होते हैं वो क्या करते हैं, वो सिर्फ और सिर्फ प्लांट्स को खाते हैं। ऐसे भी जानवर होते हैं जो सिर्फ और सिर्फ प्लांट्स को खाते हैं। ऐसे जानवर्स को क्या बोला जाता है? हर्बीवोरस। क्या बोला जाता है? हर्बीवोरस बोला जाता है। अब कुछ जा, जानवर जो ऐसे होते हैं वो सिर्फ और सिर्फ एनिमल्स को खाते हैं, उनको क्या बोला जाता है? कार्निवोरस, जैसे लॉयन हो गया। और जो जानवर सिर्फ और सिर्फ पेड़ पौधे खाते हैं, जैसे गाय हो गई, हर्बीवोरस। अब कुछ जानवर ऐसे होते हैं जो प्लांट्स भी खाते हैं और एनिमल्स को भी खाते हैं, ऐसे जानवर क्या हो गए? ओमनीवोरस, मतलब सर्वाहारी। नेक्स्ट आगे इसमें बताया गया है कि देखो फूड सबका सेम होता है, सबको कहीं ना कहीं से जरूरत होती है। तो लास्ट में बताया गया है कि हमारे बीच में बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिनको सफिशिएंट फूड नहीं मिलता है, इसलिए हमें ऐसे तरीके ढूंढने चाहिए कि हमारी कंट्री ज़्यादा से ज़्यादा फूड उगा सके और जो सबके लिए एनफ हो। ये इसमें बताया गया है। इस तरीके से साइंस का फर्स्ट चैप्टर है, इसमें हमारे फूड के सोर्स के बारे में बताया गया है। लास्ट में इसकी समरी दी हुई है इस चैप्टर की कि there is a lot of variation in the food eaten in different regions of India, कि भारत के जो डिफरेंट रीजन है, मतलब साउथ में अलग प्रकार का भोजन खाया जाता है, नॉर्थ में अलग प्रकार का भोजन खाया जाता है, ये वेरिएशंस के बारे में बताया गया है इस चैप्टर में। The main source of our food are plants and animals. हमारे भोजन का जो मुख्य जो स्रोत है या तो हमें प्लांट से प्राप्त होता है या फिर एनिमल से प्राप्त होता है। नेक्स्ट है animals which can eat which eat only plants are called herbivorous. ऐसे जानवर जो सिर्फ प्लांट्स खाते हैं उनको हर्बीवोरस बोलते हैं। Animals which can which eat only animals are called carnivorous. ऐसे एनिमल जो सिर्फ एनिमल्स को खाते हैं उनको कार्निवोरस बोलते हैं, मतलब ये शाकाहारी हो गए, ये मांसाहारी हो गए। Animals which eat both plants as well as both animals are called omnivorous. ऐसे जानवर जो प्लांट्स और एनिमल्स दोनों को खाते हैं उनको बोलते हैं सर्वाहारी। तो ये हमने साइंस का फर्स्ट चैप्टर को डिस्कस किया, ठीक है। Okay, thank you.